क्रिक्ट मनिया एक्स्पेस लेकर आया है आपके लिए 2023 एशिया कप के फाइनल की कुछ जल्गियां यह देखते हैं कैसे चूटा भारतिय गैन वाजों का कहर स्वी लंगा के उबर और यह स्प्रीट बुम्रा लेकर आये हैं अपने पहले ओवर की पहली गैन और यह अच्छी फिल्डिंग पुल्दी प्यादप के द्वारा और यह पहले ही ओवर की दूसरी गैन पर इस्रिलंगा अपना पहला विकेट कवा चुगा है बुम्रा की गैन पर बहुती सांदार केश लपका केल राहूल ने और यह मिली श्रीलंगा को अपनी पहली बाउंडरी चौके के रूप में श्रीराज लेकर आये हैं अपना दूसरा ओबर और यह कुछ इस तरह से लिया सिराज ने श्रीलंगा का दूसरा और अपना पहला विकेट बहुत सांदार केश लिया रविंदर जड़ेजा ने और यह तीश्री गैन पर ही फिर से किया एक कौर लवी डवल्यू लेकिन श्रीलंगा ने लिया डियारेस और थार्ड एमपार ने भी यहां फैंसले को रखा है बर्गराज और यह चोथी गैन पर ही एक और विकेट इशान किसन के द्वारा लिया गया आसान था कैश शिराज अपनी हैट्रिक से सलचू गए लेकिन अपने विकेट की हैट्रिक पूरी की और यह दूसरे ओवर की लास गैन पर एक और विकेट लिया शिराज ने केल राउलने बहुत ही आसान तरीके से कैश को लबता इस तरह से महम्मस शिराज ने अपने एक ही ओवर में चार विकेट लिया और एक और फिर से शिराज ने अपने तीस्ते ओवर की तीस्ती गैन पर ही किया एक और क्लिन बोल्ड इस तरह से शिराज ने किया अपने पांस विकेट टूरे इस गैन पर मिला स्री लंगा को चौक लेकिन मौका तो गवा चुकी है स्री लंगा एशिया कब चीतने का शिराज ने फिर से अपने छटे ओवर में लिया अपना छटा विकेड किया क्लीन बोल्ड अब हार्दिक ने दिखाया अपना दम और लिया स्री लंगा का आठवा विकेड केल राहूल ने लबका बड़ा ही आसान सा कैच एक बार फिर से हार्दिक ने अपने तीश्रे ओवर की पहली ही गैन पर स्री लंगा का नवा विकेड लिया विराट ने बड़े मजे के साथ लबका कैच विराट समझ गए कि अब तो आराम ही करना है सारा काम तो गैनदवाजों ने कर दिया और ये लिया एक और विकेड हार्दिक ने इस तरह से पूरे की अपने तीन विकेड और स्री लंगा हुई ओल आउट मात्र पचास रणों पर इशान किसा ने बहुत ही आसान इसे कैच को अपने नाम गिया